सब्सक्राइब करना है आपको क्या करना है आपको डिफरेंट डिफरेंट एंगल पे टीरेसों दिये हुए है उन टीरेसों की वैल्यू इस टेबल आपको फाइंड करना है सब्सक्राइब करना है और इसको सब्सक्राइब करना है और इसको सब्सक्राइब करना है और इसको सब्सक्राइब करना है साइन थीटा का कोशेक शित्ती बिन जाएगा यहां पर किसना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका 2 रूट 3 अब ये वाली value उपर वाली हो गई अब नेचे वाली देखो sec 30 degree अब sec theta भी cos theta करें थी popularize का बतो गया cos 30 degree वे जो value है उतका उटा बादो root 3 by 2 है तो 2 by root 3 कर दो 10 30 बन जाएगा 2 by root 3 कर दो plus cos 60 degree डारेक्ट देख लो 1 by 2 होता है plus cos 45 degree अब cos किसका रिस्कोकल है तो cos 45 degree की value जो आएगी और tangent 45 degree का रिस्कोकल होगी तो आप इसको लिलो 1 आप वाले 1 कर लो यहां को भी 1 कर लो आप वाले ले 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 तो रहेगा अब आपको यहां के region दालने ही जुरूरी है because यह वाला क्यों डाला हमने because cosec theta is equal to 1 upon sin theta अगले वाला क्यों डाला यह वाला because sec theta is equal to 1y cos theta अब यह वाला क्यों डाला हमने because cos theta is equal to 1y tan theta यह आपको इसके region जरूर लिखने अब इसको simplify होते हैं first upon numerator का लेते हैं numerator में कितना है 2 root 3 यहां पे कितना हो जाएगा यहां पे बन जाएगा root 3 2 root 3 है ना इसको root 3 यहां पे आजाएगा और यहां पे कुछ नहीं है तो इसका मतब 2 root 3 उपर आजाएगा और मैनस 4 यह हो गया आपका अब numerator का तो हो गया denominator में देखते हैं denominator में क्या आएगा denominator में भी 2 root 3 यहां आएगा तो यहां पे root 3 है 2 नहीं है उपर आजाएगा यहां 2 है root 3 नहीं है तो उपर root 3 आजाएगा यहां पे कुछ भी नहीं है तो उपर क्या आजाएगा 2 root 3 अब आप इसको क्या करेंगा देखो यह आपकान क्या पॉन में है जैसे यह इसे हो गया जैसे a by b upon c by d आप इसको कैसे करते हो a by b into d by c करने से तो ऐसे ही आपको यहां करना है तो क्या हो जाएगा 2 root 3 plus 1 root 2 root 3 2 root 3 plus 1 root 3 कितना हो है 3 root 3 3 root 3 minus 4 आब ओन यह 2 root 3 जा जाएगा आज अधे सांग Solution भी कते हैं स्का अब इसका देखो किता हो कहारा 2 root 3 plus causing 3 root 3 हो जाएगा प्लास क्यों 4 ये इसका उट्टा करना हमने ऊपर चला जाएगा है स्क्वार्ण 2 root 3 2 root 3 ये ऊपर चला गया और निकिका पर जाएगा 3 root 3 अब यहां पर क्या आएगा आपका इस त्री रूट थ्री मैंनस फोर अपॉल थ्री रूट थ्री प्लस फोर अब हमें पता है कि जब इन रूट पर रूट आए तो हमें रेशनलाइज जूर करना है कैसे करना पर यह प्लस फोर अधा तो मैंनस हो जाएगा घृरू थ्री रूट थ्री गोन दिखा जाएगा तो यहां पर प्लस फोर अब यहां पर क्या होता लेगा उपर तो तो a-b whole square हो जाएगा, same to same as same square हो जाएगा, 3 root 3 minus 4 whole square, और इसे क्या हो जाएगा आपका है, a plus b, a minus b, इसका बतर a square minus b square हो जाएगा, whole square, यहाँ पे आगे square पेडिक आजेते हैं, a minus b whole square क्या बतार आपका, a square plus b square minus 2, 1 का square हो जाए, 3 root 3 का square हो जाएगा, प्लस 4 का square हो जाएगा, इसका square 3 का square 9 होगा, और root 3 का square 3 वे जाएगा, 9 दीजा, 27 minus 16, और जब यहाँ भी क्या होगा, 27 minus 16 इतना होगा, अब 1 में 11 आगया, और इसका इतना आजेगा square 9 दीजा 27, यहाँ आगया, यह कितना होगा, 16 होगा, 24 में 24, 24 root 3, अब दीजा कितना होगा, 27 plus 16, 43 minus 24 root 3, अब जब दीजा, आई जो